नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Gyan bindu gs एकेडमी की तरफ से जो हमारा क्वेश्चन बैंक निकाला गया था, आज हम इसी का वीडियो देखने वाले हैं। और आज का जो वीडियो होने वाला है ये आपका सेट नंबर 12 है। पूरा वीडियो को देखिएगा, क्योंकि ये जो आप किताब अच्छे से देखते हैं, हर एक सेट को पूरा एक एक लाइन देखते हैं, तो आपका 50% जो तैयारी है आपका इसी किताब से हो जाता है। अब देखिए इसमें आपका 2008 से लेकर के 2012 तक जितना भी, 2022 तक जितना भी आपका बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ है, प्री मेंस सभी शिफ्ट को मिला करके सब इसमें दिया गया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज का सेट नंबर 12 का पहला प्रश्न हम देख लेते हैं। तो ये जो हमारा पेपर होने वाला है दोस्तों, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये हमारा उत्पाद दरोगा जो कि उत्पाद अवर निरीक्षक प्रारंभिक परीक्षा का हल प्रश्न पत्र है। और ये हमारा 9/6/2019 को एग्जाम हुआ था, इसी का आज पेपर हम देखने वाले हैं। पूरा वीडियो को देखिएगा, एक एक पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एक भी पॉइंट आपको छोड़ना नहीं है। आप लोग सभी लोग वीडियो को आधा देख के छोड़ देते हैं, जो कि आपको ये आ, सही नहीं है। पूरा वीडियो देखिएगा तभी आपको यहाँ पे सभी प्रकार से जानकारी मिल पाएगा। पहला प्रश्न हमारा है कि जास्कर हिमालय निम्न में से किस हिमालय श्रेणी के अंतर्गत आते हैं? तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा option number A, trans Himalaya. A इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए ये तिब्बत का क्षेत्र है, सभी को पता होगा। इसके अंतर्गत कैलाश, जास्कर, लद्दाख, काराकोरम आदि पर्वत श्रेणियां आती हैं। काराकोरम की सर्वोच्च चोटी जो है केटू या फिर गॉडविन ऑस्टिन 8611 किलोमीटर है। ठीक है, शिवालिक हिमालय की बात करेंगे तो अन्य नाम जो है इसका बाहरी उप हिमालय है। यह हिमालय की सबसे नवीनतम श्रेणी है। इसको जम्मू में जम्मू पहाड़ियाँ तथा अरुणाचल प्रदेश में डाफला, मिसमी, मिरी और अबोर पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। बात करेंगे बृहत हिमालय। देखिए अन्य नाम इसका जो है सर्वोच्च हिमालय या फिर हिमाद्री भी कहते हैं। विश्व में सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट यानी नेपाल इसी पर्वत श्रेणी में स्थित है। इसकी ऊंचाई करीबन 8848.86 मीटर है। लघु हिमालय जो है इसका अन्य नाम जो है मध्य हिमालय है और इसके अंतर्गत पीर पंजाल, धौलाधर, महाभारत श्रेणी जो ये सब आपको देखने को मिलता है। आगे क्या है कि गर्भ में पल रहे बच्चे को पोषण निम्न में से किस माध्यम से प्राप्त होता है? उत्तर हो जाएगा प्लेसेंटा। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। देखिए प्लेसेंटा यानी गर्भनाल, प्लेसेंटा गर्भनाल माता के गर्भ में होता है जो शिशु के नाभि शिशु के नाभि से जुड़ा होता है। इसी के माध्यम में या फिर इसी के माध्यम से गर्भ में पल रहे बच्चे को पोषण तत्व जो है प्राप्त होते हैं। मुख से पाचन क्रिया का प्रारंभ होता है, इस पॉइंट को याद रखेंगे। हेपेटाइटिस बी को भारत सरकार किस वर्ष तक उन्मूलन का लक्ष्य जो है रखा है? उत्तर हो जाएगा 2030 तक। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। देखिए अगर हम बात करते हैं एड्स के बारे में तो इसका जो खत्म करने का लक्ष्य है 2030 तक है। टीबी खत्म करने का लक्ष्य 2025 तक है। मलेरिया खत्म करने का जो लक्ष्य है 2030 तक है और कालाजार खत्म करने का जो लक्ष्य है ये आपका 2023 तक है।
आगे है बोला कि अंग्रिया सीप सर्वप्रथम किन दो शहरों के बीच चलती है या फिर चली है? उत्तर हो जाएगा मुंबई से गोवा। आंसर याद रखेंगे सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। बोला कि भारत के पहले लग्जरी क्रूज जहाज़ों की अग्रिया सीप सर्वप्रथम 24 अक्टूबर 2018 को मुंबई से गोवा के बीच में चली थी। नेक्स्ट है कि पूर्ण स्वराज का लक्ष्य जो है कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित किया गया था? तो ये जो आपका पारित किया गया था लाहौर में, ऑप्शन नंबर सी। देखिए लाहौर अधिवेशन 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस की अध्यक्षता जो है जवाहरलाल नेहरू ने किया था। इसी दिन रावी नदी के तट पर जो है झंडा फहराया गया था। अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार वंदे मातरम गाया गया और इसके अध्यक्ष कौन थे? रहमतुल्लाह सयानी थे। 1924 का बेलगांव अधिवेशन में गांधी जी ने अध्यक्षता किया था। 1912 का बांकीपुर अधिवेशन में जो इसकी अध्यक्षता है आर एन माधोलकर ने किया। ये बिहार का पहला अधिवेशन था, याद रखेंगे। आई बी समर युद्धाभ्यास का जो संबंध है निम्न में से किस देश से नहीं है? उत्तर हो जाएगा म्यांमार से, ये आपका नहीं है, उत्तर हमारा डी हो जाएगा। देखिए युद्धाभ्यास जो है दक्षिण अफ्रीका, ब्राजील और भारत के बीच एक संयुक्त समुद्री अभ्यास है। इस नौसे-, नौसैनिक अभ्यास का उद्घाटन जो है संस्करण 2008 में लोकतांत्रिक मूल्यों, आर्थिक हितों और समुद्री सहयोग को अभिसरण करने के लिए आयोजित जो है किया गया था। आगे है कि ईब समर जो है आपका फाइव सिक्स सेवन दो हज़ार बाईस युद्धाभ्यास दक्षिण अफ्रीका में 10 से 12 अक्टूबर को संपन्न हुआ था। निम्न में से कौन ईंधन बायो ईंधन का उदाहरण जो है नहीं है? तो पूछ रहा है नहीं है, तो नाभिकीय ऊर्जा जो है ये आपका नहीं है। आगे हम देख लेते हैं। देखिए बायो ईंधन जो है फसलों, पेड़ों, गोबर आदि में निहित ऊर्जा को जैव ऊर्जा कहते हैं। इनका प्रयोग जो है केवल सॉरी इनका प्रयोग जो है करके ऊष्मा, विद्युत या गतिज ऊर्जा उत्पन्न की जा, जा सकती है। धरातल पर विद्यमान संपूर्ण वनस्पति और जंतु जो है पदार्थ को बायोमास कहते हैं। आगे है कि हैवलॉक द्वीप जो है इसका नाम परिवर्तन कर क्या रखा गया है? इसका नाम जो है परिवर्तन करके क्या रखा गया है? तो ऑप्शन हमारा हो जाएगा आपका अंडमान निकोबार तीन द्वीप समूह का नाम यहाँ पे चेंज किया गया है, हम इसको देख लेते हैं। जैसे हैवलॉक का पूछ रहा है तो स्वराज द्वीप हो जाएगा, नील द्वीप का आपका हो जाएगा शहीद द्वीप, रास द्वीप जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। तीनों को याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आगे पॉइंट है कि जैसे रास द्वीप जो है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप है। हाल ही में जनवरी 2023 में केंद्र सरकार ने अंडमान एवं निकोबार द्वीप के 21 द्वीपों, जिसमें से 16 उत्तर और मध्य अंडमान जिले में स्थित तथा 5 द्वीप दक्षिण अंडमान में स्थित, का नाम जो है बदल करके परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखा है, जो कि निम्न प्रकार से है, जिसे हम पूरा नाम देखेंगे, एक एक पॉइंट को देखेंगे, किसी को छोड़ेंगे नहीं। जैसे परमवीर चक्र विजेता द्वीपों के नाम जो कि नया नाम है, जैसे मेजर सोमनाथ शर्मा जो है आपका इनान 370 था, जो कि सोमनाथ द्वीप कर दिया गया है, मतलब जो नया चेंज कर दिया गया है उसी को हम देख लेते हैं। जैसे मेजर राम मेजर राम राघोबा राणे जो है इनका चार सौ चौहत्तर था, अब इसको रानो द्वीप कर रानी द्वीप कर दिया गया है। कंपनी हवलदार मेजर पीरू सिंह तीन सौ चौहत्तर पीरू द्वीप कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट कर्नल धन सिंह थापा जो है छः सौ छियालीस था, धन सिंह द्वीप कर दिया गया है। मेजर शैतान सिंह जो कि दो सौ पचपन था, जो कि शैतान सिंह द्वीप कर दिया गया है। लेफ्टिनेंट कर्नल ए बी जो कि अर्देसिर बरजारी की बात करते हैं तो तारापुर तारापुर द्वीप कर दिया गया है। मेजर होशियार सिंह दो सौ सतासी होशियार द्वीप कर दिया गया है। फ्लाइंग ऑफिसर निर्मलजीत सेखो, इनका सेखो द्वीप कर दिया गया है। मतलब जिसका जो नाम है उसी के नाम पर ये रखा गया है, लेकिन हम एक एक बार सबको देखेंगे। आगे है कि नायब सूबेदार बाना सिंह दो सौ तिरानवे बाना द्वीप कर दिया गया है। कैप्टन मनोज कुमार पांडे मनोज पांडे द्वीप कर दिया गया है, तीन सौ छः इनका कोड था। सूबेदार मेजर रिटायर्ड जो कि अनरे ऑनरेरी कैप्टन योगेंद्र सिंह यादव जो है ये आपके योगेंद्र द्वीप कर दिया गया है। सूबेदार एवं ऑनरेरी कैप्टन करम सिंह तीन सौ आठ करम सिंह द्वीप कर दिया गया है। नायक जादूनाथ सिंह एक सौ अंठानवे जादूनाथ द्वीप कर दिया गया है। कैप्टन जो कि गुरबचन सिंह सलारिया सला सलालिया द्वीप कर दिया गया है। आगे के सूबेदार जोगिंदर सिंह जो है चार सौ चौदह जोगिंदर द्वीप कर दिया गया है। कंपनी क्वार्टर मास्टर हवलदार अब्दुल हमीद अब्दुल हमीद द्वीप कर दिया गया है। यानी सभी द्वीप को हम देख लेते हैं। आगे है कि लांस नायक अल्बर्ट एक्का अल्बर्ट एक्का द्वीप कर दिया गया है। सेकंड लेफ्टिनेंट अरुण क्षेत्रपाल जो है क्षेत्रपाल द्वीप कर दिया गया है। मेजर रामास्वामी जो कि परमेश्वरन जो है चार सौ इक्कीस परमेश्वरन द्वीप कर दिया गया है। कैप्टन विक्रम बत्रा चार सौ सत्रह विक्रम बत्रा द्वीप कर दिया गया है। सूबेदार मेजर संजय कुमार जो है पाँच सौ छत्तीस संजय द्वीप कर दिया गया है। आगे है निम्न में से कौन सा मिलान जो है सही है, बताइए। देखिए इसका आंसर हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा तीन एक चार दो। पढ़ते हैं, नीचे दिया गया है। जैसे बुद्ध के जन्म के पूर्व छठी शताब्दी ईसा पूर्व में भारतवर्ष सोलह जनपदों में बटा हुआ था। इसकी जानकारी जो है हमें बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय से मिलती है। महाजनपद एवं उनके बारे में जैसे अंग की बात करते हैं तो राजधानी चंपा है, आधुनिक स्थान जो है मुंगेर और भागलपुर बिहार के बारे में है। ठीक है, अंग महाजनपद का उल्लेख जो है महाभारत और अथर्ववेद में मिलता है। अंग महाजनपद को बिंबिसार ने मगध साम्राज्य में मिला लिया था। यह वर्तमान में बिहार और पश्चिम बंगाल में स्थित है। इसकी जो राजधानी है चंपा गंगा और चंपा नदियों के संगम पर स्थित थी। यह व्यापार मार्गों पर एक महत्वपूर्ण वाणिज्य केंद्र था और व्यापारी यहाँ से स्वर्ण भूमि यानी दक्षिण पूर्व एशिया के लिए रवाना हुए थे। बात करेंगे मगध के बारे में। देखिए इसकी जो राजधानी है गिरिब्रज या फिर राजगिरी भी बोलते हैं। आधुनिक स्थान जो है गया और पटना जो कि बिहार के बारे में है। अथर्ववेद में मगध का उल्लेख जो है मिलता है। यह वर्तमान में बिहार के अंग पास स्थित था जो चंपा नदी से विभाजित था। बाद में मगध जैन धर्म का केंद्र बन गया और पहली बौद्ध परिषद राजगृह में आयोजित जो है किया गया था। काशी देखिए राजधानी जो है वाराणसी है। आधुनिक स्थान जो है वाराणसी के आसपास उत्तर प्रदेश के बारे में है। यह वाराणसी में स्थित था। आगे के सुनंद जातक से ज्ञात होता है कि मगध कौशल तथा अंग के ऊपर काशी का अधिकार था। मत्स्य पुराण के अनुसार इस शहर का नाम जो है वरुणा और असी नदियों के नाम पर पड़ा है। काशी का सबसे शक्तिशाली राजा जो है ब्रह्मदत्त था, जिसने कौशल के ऊपर जो है विजय प्राप्त किया था। कौशल के ऊपर बात करेंगे वत्स। देखिए इसकी जो राजधानी है दोस्तों कौशाम्बी है। आधुनिक स्थान की बात करते हैं तो इलाहाबाद के आसपास उत्तर प्रदेश के बारे में है। वत्स को वामसा के नाम से भी जाना जाता है। यमुना के तट पर स्थित है। इस महाजनपद ने शासन के राजतन राजतंत्रीय स्वरूप का अनुसरण जो है किया है। पॉइंट को नोट कीजिएगा। और राजधानी कौशाम्बी या फिर कौशाम्बी थी जो गंगा और यमुना के संगम पर थी। यह आर्थिक गतिविधियों के लिए एक केंद्रित शहर था। बुद्ध काल में यह यहाँ जो है कौरव वंश का शासन था, जिसका शासक जो है उदयन था, है ना। आगे के छठी शताब्दी में व्यापार और समृद्ध हुआ। बुद्ध के उदय के बाद जो है शासक उदयन ने बौद्ध धर्म को राजकीय धर्म बना लिया या फिर बना दिया। पुराणों के अनुसार उदयन के पिता जो है आपके परांतक ने अंग की राजधानी जो है चंपा को जीता था। कौशल, देखिए राजधानी जो है श्रावस्ती उत्तरी या फिर कौशाम्बी दक्षिणी भी बोलते हैं। आधुनिक स्थान जो है फैजाबाद, गोंडा, बहराइच उत्तर प्रदेश के बारे में है। यह उत्तर प्रदेश के आधुनिक अवध क्षेत्र में स्थित था। और रामायण कालीन कौशल राज्य की राजधानी जो है अयोध्या थी। यह राज्य जो है उत्तर में नेपाल से लेकर के दक्षिण में सई नदी तक तथा पश्चिम में पांचाल से लेकर के पूरब में गंडक नदी तक फैला हुआ है। आगे क्या है, कौशल में कपिलवस्तु के शाक्य के आदिवासी गणतंत्र क्षेत्र भी शामिल थे। कपिलवस्तु में लुम्बिनी गौतम बुद्ध का जन्म स्थान है। महत्वपूर्ण राजा जो है आपके प्रसेनजित जो कि बुद्ध के समकालीन हैं। बात करेंगे सुरसेन के बारे में तो राजधानी जो है मथुरा, आधुनिक स्थान जो है मथुरा उत्तर प्रदेश के बारे में है। बोल रहा है कि प्राचीन यूनानी लेखक इस राज्य इस राज्य के सुरसेनोई राज्य सॉरी सुरसेनोई तथा इसकी राजधानी को मोथेरा कहते थे। बुद्ध काल में यहाँ का राजा जो था आपका अवंती पुत्र था, जो बुद्ध के प्रमुख शिष्यों में से एक था। मेगस्थनीज के समय यह स्थान कृष्ण पूजा का केंद्र था। बुद्ध के अनुयायियों का भी यहाँ पे वर्चस्व था। महत्वपूर्ण राजा जो है अवंतीपुर यानी बुद्ध का शिष्य था। इसकी राजधानी जो था आपका मथुरा यमुना के तट पर स्थित था। पांचाल, इसकी राजधानी जो है आपका अहिछत्र और काम्पिल्य है।
आधुनिक जो स्थान है दोस्तों बरेली, बदायूं, फर्रुखाबाद उत्तर प्रदेश के बारे में है। उत्तरी पांचाल के लिए इसकी राजधानी अहिछत्र या फिर आधुनिक बरेली और दक्षिणी क्षेत्रों के लिए कंपिल्य आधुनिक फर्रुखाबाद थी। ठीक है, आगे है कन्नौज का प्रसिद्ध शहर जो है आपका पंचाल साम्राज्य में स्थित है। बाद में शासन का स्वरूप जो है राजतंत्र से गणतंत्र में स्थानांतरित हो गया। बात करेंगे कुरु के बारे में। इसकी राजधानी जो है आपका इंद्रप्रस्थ है, यानी सोलह महाजनपद के बारे में जानकारी दिया गया है। देखिए आधुनिक जो स्थान है दोस्तों आधुनिक दिल्ली, मेरठ और दक्षिणावर्ती हरियाणा के बारे में है। बुद्ध के समय यहाँ का राजा जो था आपका कौरव था और कुरुक्षेत्र के आसपास का जो क्षेत्र है स्पष्ट रूप से कुरु महाजनपद का स्थल था। यह शासन के एक गणतंत्र रूप में चला था। महाकाव्य महाभारत कुरु वंश की दो शाखाओं के बीच जो है संघर्ष के बारे में बताता है। मत्स्य की बात करते हैं, इसकी राजधानी जो है आपका विराट नगर है। आधुनिक स्थान जयपुर, अलवर, भरतपुर राजस्थान के आसपास का क्षेत्र है, इसके बारे में वर्णित है। यह पंचालों के पश्चिम में और कौरवों के दक्षिण में स्थित था। राजधानी विराटनगर जो कि आधुनिक बैराट में थी, यह राजस्थान के वर्तमान जयपुर, अलवर और भरतपुर क्षेत्र के आसपास स्थित है। संस्थापक जो था दोस्तों ये विराट था। बात करेंगे हम चेदी या फिर चेती भी बोलते हैं, जिसे राजधानी इसका आपका शक्तिमती है। आधुनिक जो स्थान है आपका बुंदेलखंड क्षेत्र जो कि उत्तर प्रदेश के बारे में है। इसका जो उल्लेख है ऋग्वेद में किया गया है। राजधानी सोधिवती, सुक्तिमती या फिर सोध सोधी सोधवती नगर थी। यह वर्तमान बुंदेलखंड बुंदेलखंड क्षेत्र या फिर मध्य भारत में स्थित है। राजा शिशुपाल वह पांडव राजा जो कि युधि युधिष्ठिर के राजसूय बलिदान के दौरान वासुदेव कृष्ण राजा या फिर कृष्ण द्वारा जो है मारा गया था। अवंती की बात करते हैं, जो राजधानी है आपका उज्जैनी या फिर महिष्मती है। आधुनिक जो स्थान है मालवा और मध्य प्रदेश के बारे में है। अवंती बौद्ध धर्म के उदय के संबंध में महत्वपूर्ण था और अवंती की जो राजधानी है उज्जैनी या फिर उज्जैनी उत्तरी भाग और महिष्मती दक्षिणी भाग में स्थित थी। राजनैतिक तथा आर्थिक दोनों की दृष्टियों से उज्जैनी प्रा, प्रा, प्राचीन भारत का एक अत्यंत महत्वपूर्ण नगर था। यहाँ लोहे की खानें थी तथा लोहार इस्पात के उत्कृष्ट अस्त्र शस्त्र निर्मित करते थे। यह कारण यह राज्य सैनिक दृष्टि से अत्यंत सबल हो गया। ठीक है, यह वर्तमान मालवा और मध्य प्रदेश के आसपास स्थित था। महत्वपूर्ण राजा थे आपके प्रघोत थे। उदयन के ससुर जो थे आपके वत्स के राजा थे।
बात करेंगे गांधार के बारे में तो राजधानी जो है आपका तक्षशिला है। आधुनिक जो स्थल है आपका रावलपिंडी एवं पेशावर जो कि पाकिस्तान के बारे में है। राजधानी जो है आपका तक्षशिला, तक्षशिली या फिर तक्षशिला में था। और वर्तमान स्थान की बात करते हैं तो आधुनिक पेशावर और रावलपिंडी पाकिस्तान और कश्मीर घाटी। अथर्ववेद में गांधार का उल्लेख मिलता है। लोग लोग युद्ध की कला में अत्यधिक प्रशिक्षित थे। तक्षशिला प्रमुख व्यापारिक नगर होने के साथ साथ शिक्षा का भी प्रमुख केंद्र था। यह अंतर्राष्ट्रीय वाणिज्यिक गतिविधियों के लिए महत्वपूर्ण था। महत्वपूर्ण राजा की बात करें तो आपका यहाँ पे पुष्कर सरीन हो जाएगा। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के उत्तरार्ध में फारसियों द्वारा गांधार पर विजय प्राप्त किया था, याद रखेंगे। कंबोज की बात करते हैं तो राजधानी आपका हाटक है। उसके बाद राजधानी यानी आधुनिक स्थान जो है आपका सारोजी और हाजरा जो कि Kashmir N W F P Pakistan हो जाएगा के बारे में है। कंबोज की राजधानी दोस्तों पुंछ थी। क्या थी? पुंछ। यह वर्तमान कश्मीर और हिंदू कुश में स्थित है। कई साहित्यिक स्रोतों का उल्लेख है कि कंबोज एक गणराज्य था। कंबोज के पास जो है घोड़ों की एक उत्कृष्ट नस्ल थी, उत्कृष्ट नस्ल थी। बात करेंगे हम अस्मक के बारे में तो राजधानी आपका पोटली या फिर पोतन है। आधुनिक स्थान की बात करते हैं तो गोदावरी के बैंक के बारे में है। यह गोदावरी के तट पर स्थित था। यह विंध्य रेंज के दक्षिण में स्थित एकमात्र महाजनपद था और दक्षिणापथ में स्थित था, याद रखेंगे। इसमें प्रतिष्ठान या पेट, पेठन का क्षेत्र जो है शामिल था। बात करेंगे हम वज्जी के बारे में। देखिए राजधानी जो था आपका दोस्तों वैशाली, विदेह या फिर मिथिला था। आधुनिक स्थान की बात करते हैं तो वैशाली, मुजफ्फरपुर एवं दरभंगा के आसपास का क्षेत्र के बारे में है। गंगा के उत्तर में तिरहुत संभाग में वज्जियों का यहाँ पे राज्य था। उसके बाद इसमें आठ वंश शामिल थे जिस जिनमें सबसे शक्तिशाली लिच्छवी राजधानी वैशाली, विदेहन राजधानी मिथिला और ज्ञांत्रिक कुंडपुर में स्थित थे। महावीर ज्ञांत्रिक वंश के थे। अजातशत्रु ने वज्जियों को पराजित किया, याद रखेंगे। बात करेंगे हम मल्ल के बारे में तो राजधानी आपका यहाँ पे कुशावती है। आधुनिक स्थान जो है आपका देवरिया, बस्सी, गोरखपुर, उत्तर प्रदेश के बारे में है। इसका उल्लेख जो है बौद्ध और जैन ग्रंथों और महाभारत में मिलता है। मल्ल एक गणतंत्र था। इसका क्षेत्र जो है आपका वज्जी राज्य की उत्तरी सीमा को छूता था। राजधानियां कुशीनारा और पावा। कुश जातक में ओकाक को वहां का राजा जो है बताया गया है। बौद्ध धर्म के इतिहास में दोनों राजधानियां महत्वपूर्ण है। बुद्ध ने अपना अंतिम भोजन पावा में लिया और कुशीनारा में महापरिनिर्वाण जो है प्राप्त किया, याद रखेंगे।
चलिए आगे इसमें आपका मिलान करके बताना है, तो हम इसको देख लेते हैं। जैसे शिक्षा जो दिया गया है वेद मंत्रों का उच्चारण, कल्प जो है यज्ञ संबंधित नियम हो जाएगा, व्याकरण जो है प्रत्यय, स्वर, शब्द का बोध होना, निरुक्त जो है शब्दों का अर्थ, ज्योतिष जो है आपका काल का ज्ञान हो जाएगा। उसके बाद जो छंद है वेद मंत्रों का पाठ हो जाएगा। पौधों में निम्न में से कौन सा हार्मोन वृद्धि हार्मोन नहीं है? उत्तर हो जाएगा आपका एब्सिसिक अम्ल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखिए अगर हम बात करते हैं ऑक्सिन, तो पौधों की वृद्धि को नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। जिब्रेलिन जो है बौने पौधे को लंबा करना, साइटोकाइनिन जो है बौने पौधे को लंबा करने के लिए प्रयोग जो है किया जाता है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है कहाँ पे लागू नहीं है? उत्तर हो जाएगा केवल दो तीन चार में, यानी आपका मेघालय में, जम्मू कश्मीर और यहाँ पे नागालैंड हो जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन मेघालय, जम्मू कश्मीर और नागालैंड में लागू नहीं है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में पंचायती राज को संवैधानिक मान्यता मिला है। चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे में नगरपालिका को संवैधानिक जो है मान्यता मिली है। सिडबी का पूरा नाम क्या है, यानी फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो small industries development bank of India हो जाएगा। स्थापना जो है दो अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे सूक्ष्म लघु एवं माध्यम उद्योग को बढ़ावा देने हेतु है और मुख्यालय जो है हेडक्वार्टर जो है इसका लखनऊ में स्थित है। आगे है कि दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में किस जानवर का संरक्षण जो है किया जा रहा है? उत्तर हो जाएगा कश्मीरी हिरन, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दाचीगाम उद्यान जो है कश्मीर में अवस्थित है। यह अभ्यारण्य जो है महामृग के लिए प्रसिद्ध है। डम्फा टाइगर रिजर्व जो कि मिजोरम गेंडा के लिए राष्ट्रीय उद्यान है और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। और बात करेंगे हम पोबितोरा जो है वन्यजीव अभ्यारण्य असम में है। दाल यानी जल जल्द यानी जल्दा पारा राष्ट्रीय उद्यान पश्चिम बंगाल, औरंग राष्ट्रीय उद्यान असम, मानस राष्ट्रीय उद्यान असम हो जाएगा, याद रखेंगे। और हिम तेंदुआ को देखने के लिए भारत में राष्ट्रीय उद्यान निम्न है, जिसमें से हेमिस नेशनल पार्क जो है लेह में है, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान जो है श्रीनगर में है, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो है हिमाचल प्रदेश में है, Pin valley national park Himachal Pradesh, Gangotri राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तराखंड में है, याद रखेंगे। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान जो है उत्तराखंड में है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड में है, गोविंद पशु विहार राष्ट्रीय उद्यान जो है आपको उत्तराखंड में देखने को मिलता है। आगे प्रश्न है कि 2018 का आईपीएल जो है जीतने वाली टीम कौन सा है? उत्तर हो जाएगा चेन्नई सुपर किंग, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए सही हो जाएगा। देखिए उपविजेता जो था आपका सनराइजर्स हैदराबाद, 2022 आईपीएल विजेता जो है गुजरात टाइटन जो कि पहली बार, उपविजेता आपका है राजस्थान रॉयल्स। प्रथम आईपीएल विजेता जो है दोस्तों 2008 में आपका राजस्थान रॉयल्स और उपविजेता की बात करते हैं चेन्नई सुपर किंग है। राजस्थान में सॉरी माफ़ कीजिएगा राज्यसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? तो वर्तमान में पूछ रहा है तो आपको पता ही होगा करीबन दो सौ बताइए कितना है, 200 यहाँ पे 45 हो जाएगा। देखिए 233 प्लस 12 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य, जिसमें से आपका 245 जो है टोटल यहाँ पे हो जाएगा। समझते हैं, राज्यसभा में अधिकतम संख्या जो है 250 है। राज्यसभा का संरचना अनुच्छेद जो है 80। भारत के संसद राष्ट्रपति, राज्यसभा तथा लोकसभा से मिलकर के बनता है अनुच्छेद 79। लोकसभा में अधिकतम संख्या जो है आपका पाँच सौ बावन है। वर्तमान में सदस्य संख्या जो है 545 है। 25 जनवरी 2020 को लागू हुए 104वें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 द्वारा लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्तियों हेतु स्थानों के आरक्षण का प्रावधान जो कि निष्प्रभावी कर दिया गया। हालांकि 17वीं लोकसभा और 25 जनवरी 2020 से पूर्व गठित विधानसभाओं के विघटन तक इसमें आंग्ल भारतीय समुदाय के सदस्यों हेतु स्थान जो है आरक्षित बने रहेंगे। लोकसभा का वर्णन जो है अनुच्छेद 81 है, इसको भी आप अच्छे से याद रखेंगे। 2018 में कौन जो है मिस वर्ल्ड चुनी गई है? उत्तर हो जाएगा विनेसा पोन्स डी लियोन जो है इसका उत्तर हो जाएगा। 2017 में मिस वर्ल्ड जो है मानुषी छिल्लर भारत। 2022 मिस वर्ल्ड जो है Karolina Bielawska Poland. 2021 Miss Universe जो है सत्रहवां बात करते हैं तो हरनाज संधू भारत की तीसरी विजेता पंजाब की रहने वाली है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पुरस्कार 2018 जो है किसे दिया गया है? उत्तर हो जाएगा centre for science and development हो जाएगा, सीएससी हो जाएगा। 2021 इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार जो है प्रथम जो है नामक एनजीओ को मिला है। गुरु गोविंद सिंह का 2019 में कौन सा जन्म दिवस जो है मनाया गया है? उत्तर हो जाएगा तीन सौ बावनवा, ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। देखिए गुरु गोविंद सिंह जो है आपके सिख धर्म के दसवें एवं अंतिम गुरु थे। इनका जन्म जो है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में पटना में हुआ था। इनकी मृत्यु जो है 7 अक्टूबर 1708 ईस्वी में नांदेड़ महाराष्ट्र में हुआ था। इसको भी आप अच्छे से याद रखेंगे। सिंह सभा की स्थापना कहाँ पे किया गया है? उत्तर हो जाएगा पंजाब, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। इसकी स्थापना जो है अमृतसर यानी पंजाब में हुआ है। स्थापना वर्ष जो है 1873 में हुआ है, 1873, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। आगे हमारा है 21 नंबर बोला कि कृषि मेला 2019 का आयोजन जो है कहाँ पे हुआ था? उत्तर हमारा हो जाएगा नई दिल्ली में, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। देखिए कुश्ती से संबंधित निम्न में से कौन खिलाड़ी हैं? उत्तर हो जाएगा बजरंग पुनिया, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। देखिए सुनील छेत्री जो है फुटबॉल, साइना नेहवाल जो है हमारा बैडमिंटन हो जाएगा। पंकज आडवाणी की बात करते हैं तो बिलियर्ड्स स्नूकर हो जाएगा। नोट, टोक्यो ओलंपिक 2021 में बजरंग पुनिया ने कांस्य पदक जो है जीता है, इस पॉइंट को आप अच्छे से याद रखेंगे।
तजाकिस्तान की राजधानी कहाँ पर है? उत्तर हो जाएगा दुशांबे। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी जो है सही उत्तर हो जाएगा। आगे है तजाकिस्तान मध्य एशिया में स्थित एक देश है जो चारों ओर से जमीन से घिरा है। यह पहले सोवियत संघ का हिस्सा था और उसके विघटन के बाद सन उन्नीस सौ इक्यानवे में एक स्वतंत्र देश बना। यहाँ की राजधानी जो थी आपकी दुशांबे थी। बिश्केक की बात करते हैं तो किर्गिस्तान, ताशकंद आपका उज्बेकिस्तान हो जाएगा, अस्ताना जो है हमारा यहाँ पे कजाकिस्तान हो जाएगा। ये सभी जो है मध्य एशियन देश हैं। अनुच्छेद 117 का संबंध जो है किससे है? उत्तर हो जाएगा वित्त विधेयक, ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए धन विधेयक जो है अनुच्छेद 110 में है, वित्त सॉरी विनियोग विधेयक जो है अनुच्छेद 114 में है। और अनुच्छेद 117 के अनुसार यदि किसी विधेयक में राजस्व और खर्च के अलावा और भी प्रस्ताव शामिल हो तो वह जो है वित्तीय विधेयक होगा। आगे प्रश्न क्या है कि एक नौकरी एक परिवार योजना जो है किस राज्य की है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए सिक्किम का है। सिक्किम जो है भारत का बाईसवां राज्य जो है उन्नीस सौ पचहत्तर में बना है, याद रखेंगे। ब्रज यानी वज्र प्रहार युद्धाभ्यास जो है किन दो देशों के बीच होता है? उत्तर हो जाएगा भारत और यूए यूएसए के बीच में होता है। आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। भारत और ओमान नसीम अल बहर, भारत और नेपाल सूर्य किरण, ये सब याद रखेंगे। आगे है कि वर्धमान महावीर का जन्म जो है कब हुआ था? उत्तर हो जाएगा 540 ईसा पूर्व, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जन्म स्थान जो है कुंडलग्राम वैशाली, बचपन का नाम वर्धमान, पिता जो है सिद्धार्थ, माता जो है त्रिशला जो कि लिच्छवी कुल, और पत्नी का नाम यशोदा, पुत्री का नाम अनुजा या प्रियदर्शनी, दामाद जो है जमाली हैं और जमाली। और ज्ञान प्राप्ति की बात करते हैं तो आपका जिरिम्भिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी बारह वर्ष का तपस्या, मृत्यु जो है चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व पावापुरी राजगीर में हुआ। सिलवास घास का मैदान कहाँ पर पाया जाता है? उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दक्षिणी अमेरिका, ऑप्शन नंबर बी। देखिए कुछ घास के मैदान इस प्रकार जैसे डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, प्रेरी जो है उत्तरी America, steppes Asia, Pampas Argentina, Campos Brazil, savanna जो है अफ्रीका, वेल्ड जो है दक्षिण अफ्रीका हो जाएगा। लोहा को जंग से बचाने के लिए किसका लेप जो है किया जाता है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, जस्ता जो है सही उत्तर हो जाएगा। देखिए C A S O four two two H two का रासायनिक नाम क्या है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा जिप्सम, याद रखेंगे जिप्सम उत्तर हो जाएगा। वास्को डी गामा भारत जो है कब आए थे? उत्तर हो जाएगा चौदह सौ अंठानवे में, ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। वास्को डी गामा एक पुर्तगाली समुद्री रास्ता अन्वेषक था। इन्होंने यूरोप और भारत के बीच समुद्री मार्ग की खोज किया। ये तीन बार भारत आए हुए थे, इस पॉइंट को आप अच्छे से याद रखेंगे।
आगे क्या है हमारा प्रश्न, बोला कि सुल्तान अजलान शाह कप जो है किस खेल से संबंधित है? उत्तर हमारा हो जाएगा हॉकी से है, ऑप्शन नंबर बी। देखिए अन्य ट्रॉफी जैसे आपका आगा खां कप, ध्यानचंद्र के ध्यानचंद्र कप हो जाएगा, बेटन कप हो जाएगा, नेहरू कप और रंगा स्वामी कप हो जाएगा। टेनिस आपका डेविस कप, गोल्फ जो है हमारे यहाँ पे वालकर कप और राइडर कप हो जाएगा, Durand cup, Rovers cup, Santosh trophy, ये सब याद रखेंगे। कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है कहाँ पे है? आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, बिहार में है। देखिए वाल्मीकि अभ्यारण्य जो है पश्चिमी चंपारण, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य जो है गया में है, भीम बांध अभ्यारण्य जो है मुंगेर में है, नागा नकटी पक्षी अभ्यारण्य जो है जमुई, गोगाबिल अभ्यारण्य जो है कटिहार, उदयपुर अभ्यारण्य जो है पश्चिम चंपारण और कुशेश्वर स्थान पक्षी अभ्यारण्य जो है दरभंगा। ये सब आपको बिहार में ही पड़ता है। कर्क रेखा निम्न में से किस राज्य से नहीं गुजरता है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उड़ीसा से ये नहीं गुजरता है। देखिए भारत में कर्क रेखा कुल आठ राज्यों से होकर गुजरता है, जैसे गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, मिजोरम और त्रिपुरा हो जाएगा। नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित सीमा राव का संबंध निम्न में से किससे है? उत्तर हो जाएगा commando trainer, option number B सही हो जाएगा। ट्रेन 18 का नया नाम क्या है? उत्तर हमारा हो जाएगा Vande Bharat express, option number D सही हो जाएगा। देखिए भारत की पहली बिना इंजन की ट्रेन है, पूरी तरह से स्वदेशी है। निर्माण सवारी डिब्बा कारखाना चेन्नई, मेक इन इंडिया पहल के तरह तहत निर्मित है। शुरुआत जो है फरवरी 2019, पहली ट्रेन नई दिल्ली से वाराणसी, दूसरी जो ट्रेन है नई दिल्ली से कटरा यहाँ पे हो जाएगा। आगे है कि एशियाई खेल 2018 कहाँ में हुआ था? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए इंडोनेशिया में। देखिए एशियाई खेल 2018 इंडोनेशिया जकार्ता में हुआ था। 2022 एशियाई खेल 19वां जो है आयोजन जो है चीन यानी होंग होंगझोउ में हुआ। कौन सा खाद्य श्रृंखला का निर्माण जो है करता है? उत्तर हो जाएगा घास हिरन शेर। ऑप्शन हमारे घास को हिरन खाता है और हिरन को शेर खाता है। देखिए खाद्य श्रृंखला में पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न जीवों की परस्पर भोजन निर्माता को प्रदर्शित करते हैं। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में कोई भी जीव भोजन के लिए सभी जीव वनस्पतियों का प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर रहता है। ज्ञानपीठ पुरस्कार 2018 जो है किसे मिला है? उत्तर हो जाएगा अमिताभ घोष को मिला है, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा। देखिए इक्कीस दो हज़ार इक्कीस संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार दामोदर मौजी जो कि कोंकणी लेखक, 2020 छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार नील नीलमणि फूकन जूनियर असमिया कवि। शुरुआत जो है उन्नीस सौ पैंसठ, प्रथम विजेता जो है जी शंकर कुरूप जो कि मलयालम भाषा। गायत्री मंत्र की रचना जो है किसने किया था? उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विश्वामित्र के द्वारा यह किया गया है। देखिए गायत्री मंत्र यानी महामंत्र सर्वप्रथम ऋग्वेद के तीसरे मंडल में उद्धृत हुआ। इसके ऋषि जो है विश्वामित्र हैं और देवता सावित्री। यह मंत्र विश्वामित्र के इस सूक्त के अठारह मंत्रों में केवल एक है। इस मंत्र में चौबीस अक्षर जिनमें आठ आठ अक्षरों के तीन चरण हैं।
आगे है क्वांटम सिद्धांत का प्रतिपादन जो है किसने किया था? उत्तर हो जाएगा मैक्स प्लांक, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। क्वांटम सिद्धांत के अनुसार प्रकाश में ऊर्जा का ऋण व्याप्त होता है। इस सिद्धांत का प्रतिपादन 1900 ईस्वी में मैक्स प्लांक ने किया था। अल्बर्ट आइंस्टीन सापेक्षता का सिद्धांत, माइकल फैराडे विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, वर, वर्नर हाइजेनबर्ग जो है आपका अनिश्चितता का सिद्धांत यहाँ पे हो जाएगा। कपास के लिए कौन सी मिट्टी जो है उपयुक्त है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी काली मिट्टी। देखिए काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। इसमें कपास की खेती जो है ज़्यादा होती है, इसलिए इसे कपास की मिट्टी भी कहते हैं। इसमें पोटास तथा कार्बनिक पदार्थों की अधिकता जो है देखने को मिलता है। आगे है बोला कि नहावा नहावा सेवा यानी जवाहरलाल नेहरू पोर्ट बंदरगाह जो है किस राज्य में है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महाराष्ट्र में आपको देखने को मिलता है। देखिए इसका निर्माण जो है मुंबई बंदरगाह का दबाव कम करने के लिए किया गया है। नहावा सेवा देश का सबसे आधुनिक एवं सर्व सुविधायुक्त बंदरगाह है। यह शुल्क सामग्री के व्यापार हेतु प्रसिद्ध है। आगे है एर्ना सोलबर्ग, सोलबर्ग कहाँ पर यानी कहाँ के प्रधानमंत्री हैं? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी नॉर्वे की है। आगे है कि अन, ये बोला कि अंड यानी Undaunted saving the idea of India नामक पुस्तक जो है किसने लिखा है? तो पी चिदम्बरम हो जाएगा। उत्तर हमारा यहाँ पे डी सही हो जाएगा। शशि थरूर की पुस्तक जो है मैं हिंदू क्यों हूँ, ये सब याद रखेंगे। आगे क्या है कि पाक जलडमरू मध्य जो है कहाँ पर स्थित है? उत्तर हो जाएगा भारत और श्रीलंका के बीच में। ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी सही हो जाएगा। देखिए पाक जलडमरू मध्य भारत के तमिलनाडु और श्रीलंका के उत्तरी भाग के बीच स्थित एक जल संयोजी है। इस जलडमरू मध्य की जो चौड़ाई है दोस्तों तिरपन से अस्सी किलोमीटर है। विशेष ओलंपिक 2019 विश्व ग्रीष्मकालीन खेल जो है कहाँ पे हुआ है? उत्तर हो जाएगा Abu Dhabi, option number D सही हो जाएगा। 2020 ओलंपिक टोक्यो जापान। विश्व में प्रथम कृत्रिम बुद्धिमत्ता समाचार वादक किस देश में बना है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी चीन में बना है, चाइना में। देखिए चीनी सरकार द्वारा नियंत्रित सिन्हुआ सरकार एजेंसी ने 22 फरवरी 2019 को घोषणा किया है कि अगले कुछ ही हफ्तों में अपने नवीनतम एआई समाचार प्रस्तुतकर्ता एक महिला लिंग प्रणाली जिसका नाम जो है सिन सियान सियाओमेंज है शुरू करने के लिए तैयार हैं। इनमें से कौन सा राज्य है कर्क रेखा के ठीक ऊपर है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए त्रिपुरा उत्तर हो जाएगा। आगे है कि होंडुरास की राजधानी कहाँ पर है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रेगुसिगल्पा जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा, या आप याद रखेंगे। देखिए बात करेंगे निकोसिया साइप्रस की राजधानी और नोहो यानी नोहोम पेन जो है कोलंबिया की राजधानी, सॉरी कंबोडिया की राजधानी है।
संविधान निर्माण हेतु संविधान सभा के सदस्यों द्वारा हस्ताक्षर कब जो है किया गया था? उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ उनचास। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। लिविंग नो वन बिहाइंड किस दिवस का यानी किस दिवस का थीम है? विश्व जल दिवस। ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए विश्व जल दिवस जो है 22 मार्च को मनाते हैं। 2022 ये सब आप याद रखेंगे। Ground water making the invisible vision visible हो जाएगा, ये सब इसका थीम था। आगे है कि every vote count the story of India's elections पुस्तक के लेखक कौन है? उत्तर हो जाएगा Naveen Chawla. Option number D सही हो जाएगा। राज्य में राष्ट्रपति शासन किस अनुच्छेद के तहत जो है लगाया जाता है? उत्तर हो जाएगा दो और चार, यानी तीन सौ छप्पन हो जाएगा और तीन सौ पैंसठ इसका सही उत्तर हो जाएगा। देखिए राष्ट्रपति शासन से जुड़े प्रावधान संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छप्पन और तीन सौ पैंसठ में है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन के मुताबिक राष्ट्रपति किसी भी राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं यदि वे इस बात से संतुष्ट हों कि राज्य सरकार संविधान के अनुसार काम नहीं कर रही है। अनुच्छेद तीन सौ पैंसठ के मुताबिक यदि राज्य सरकार केंद्र सरकार द्वारा दिए गए संवैधानिक निर्देशों का पालन नहीं करती है तो उस हालत में भी राज्य में राष्ट्रपति शासन जो है लगाया जा सकता है। अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, अनुच्छेद तीन सौ साठ जो है वित्तीय आपातकाल हो जाएगा। आगे हमारा है कि पंचायती राज लागू करने वाला पहला दो राज्य कौन सा है? तो राजस्थान और आंध्र प्रदेश हो जाएगा। देखिए बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन की सिफारिश पर सर्वप्रथम दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इसका शुभारंभ राजस्थान के ना, नागौर जिला के बगदरी गांव में किया था। इसके पश्चात ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में ही आंध्र प्रदेश में, उन्नीस सौ साठ में असम, तमिलनाडु और कर्नाटक में तथा उन्नीस सौ बासठ में महाराष्ट्र में शुरू किया गया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे को लागू करने वाला प्रथम राज्य जो है आपका मध्य प्रदेश और तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बावन का संबंध जो है पंचायत से है, याद रखेंगे। आपातकाल की घोषणा होने के एक महीने के अंदर किस संस्था से पारित होना जरूरी है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, दोनों सदन, याद रखेंगे। देखिए ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन जो है कहाँ पे संपन्न हुआ था? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मॉरिशस। वर्तमान बारहवां हिंदी विश्व हिंदी सम्मेलन जो है आपका 2023 नाडी फिजी में होगा, याद रखेंगे। अशोक के शिलालेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा है? जेम्स प्रिंसेप हो जाएगा, ऑप्शन हमारा यहाँ पे सी हो जाएगा। अशोक के शिलालेख की खोज जो है सत्रह सौ पचास ईस्वी में पार्टेटी फैंथेलर ने किया। शिलालेख की कुल संख्या जो है चौदह है, याद रखेंगे। आगे प्रश्न है कि कौन सी संसदीय समिति कैग के ऑडिट रिपोर्ट की जांच करती है? आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोक लेखा समिति जो है सही उत्तर हो जाएगा। देखिए लोक लेखा समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है। इसमें कुल सदस्य जो है बाईस, जिसमें लोकसभा यानी लोकसभा के पंद्रह और राज्यसभा के सात सदस्य होते हैं। यह लघु लोकसभा के नाम से प्रसिद्ध है।
प्राकलन समिति कुल तीस सदस्य होते हैं, सभी सदस्य लोकसभा के। सबसे बड़े जो संसदीय समिति है, कार्यकाल जो है एक वर्ष का होता है। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कौन थे? उत्तर हो जाएगा doctor Verghese Kurien, option number B. देखिए, दुग्ध क्रांति या ऑपरेशन फ्लड भारत सरकार की एक योजना है जिससे भारत में दूध की कमी को दूर किया जा सकता है, इसे हम श्वेत क्रांति भी कहते हैं। शुरुआत जो है तेरह जनवरी उन्नीस सौ सत्तर में हुआ है। हरित क्रांति की शुरुआत जो है उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ में प्राथम यानी प्रारंभकर्ता जो है प्रोफेसर नॉर्मन बोरलॉग। भारत में शुरुआत जो है एम एस स्वामीनाथन के द्वारा ये किया गया है। हाल ही में वर्ल्ड गवर्न गवर्नमेंट समिट जो है कहाँ पे हुआ है? उत्तर हमारा हो जाएगा दुबई में, ऑप्शन नंबर ए। ये करंट अफेयर ओल्ड का है, छोड़ते हैं। आगे है कि स्टेफिन स्टेफेनाइट किस धातु का अयस्क है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चांदी का है। देखिए, अन्य अयस्क जैसे हार्न सिल्वर, रूबी सिल्वर, सोना की बात करते हैं तो आपका काल्वेराइट हो जाएगा, सिल्वेनाइट हो जाएगा, लोहा हेमेटाइट हो जाएगा, मैग्नेटाइट हो जाएगा और सिडेराइट हो जाएगा। टीन जो है हमारा कैसिटेराइट यहाँ पे हो जाएगा। आगे प्रश्न क्या है, अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? उत्तर हो जाएगा 22 मई को मनाते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, याद रखेंगे। टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ पर थी? तो इसकी जो राजधानी है श्रीरंगपट्टनम में था, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। श्रीरंगपट्टनम में जोकोबियन क्लब की स्थापना किया, श्रीरंगपट्टनम में स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया जो फ्रांस और मैसूर के मित्रता का प्रतीक है। नौसेना बोर्ड यानी बोर्ड का जो गठन है सत्रह सौ छिहत्तर में किया गया। श्रीरंगपट्टनम की संधि जो है कब हुआ था दोस्तों? तो ये हुआ था सत्रह सौ बानवे में, ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए, प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो है युद्ध शासनकाल शासक और गवर्नर, प्रथम जो है सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर प्रथम हैदर अली और लॉर्ड वेरेलास्ट हो जाएगा। द्वितीय जो है सत्रह सौ अस्सी चौरासी हैदर अली वैन हेस्टिंग। तीसरा जो है सत्रह सौ नब्बे से बानवे टीपू सुल्तान लॉर्ड कॉर्नवालिस। चतुर्थ जो है आपका सत्रह सौ निन्यानवे टीपू सुल्तान लॉर्ड वेलेजली हो जाएगा। आगे है मृणाल सेन का संबंध किस क्षेत्र से है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिनेमा से है। नागोया प्रोटोकॉल कब जो है प्रभावित हुआ था? तो ये आपका हुआ था 2014 में, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। देखिए, अगर हम बात करते हैं कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है उन्नीस सौ सतासी, क्योटो प्रोटोकॉल जो है उन्नीस सौ सत्तानवे, क्योटो प्रोटोकॉल प्रभावित जो है 2005 में हुआ था। भारत का पहला कीट संग्रहालय जो है कहाँ पे है? तो कीट संग्रहालय की अगर हम बात करते हैं तो उत्तर हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु में है। तमिलनाडु में पहला डुगोंग समुद्री गाय संरक्षण केंद्र भी स्थापित हुआ है। आगे है मॉन्क डिंग शब्द जो है किस खेल से संबंधित है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए क्रिकेट से संबंधित है। अन्य शब्द है जिसमें हमारा china man, night wyman, pinch hitter, googly, ये सब हमारा क्रिकेट किससे? क्रिकेट से है। भारतीय वायुसेना की पहली फ्लाइंग इंजीनियर जो है कौन बनी है? तो ये बनी है हीना जायसवाल, ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा। भावना कंठ जो है पहली महिला युद्ध पायलट, भावना कंठ के साथ मोहन सिंह और अवनी चतुर्वेदी भी थी। भावना कंठ जो है दरभंगा यानी बिहार में स्थित है।
ये सब मैथ्स का प्रश्न है तो इसको हम छोड़ देते हैं, आगे चलते हैं। आगे प्रश्न है, निम्न में से कौन स्थलरुद्ध देश नहीं है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, गेबॉन जो है नहीं है। देखिए गेबॉन की राजधानी जो है लिब, लिब्रेबिल, लिब्रेविल है। दक्षिण सूडान की राजधानी जो है आपका जुबा है। बोत्सवाना की राजधानी जो है आपका गबोरोने है। नाइजर की राजधानी आपका नियामी है और नाइजीरिया की जो राजधानी है दोस्तों अबूजा है। सूरत विभाजन जो है कब हुआ था? उत्तर हो जाएगा 1907 में, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए कांग्रेस का सूरत अधिवेशन 26 दिसंबर 1907 को सूरत में संपन्न हुआ। गरम दल तथा नरम दल के आपसी मतभेदों के कारण जो है इस अधिवेशन में कांग्रेस के दो भागों में विभाजित हो गई। इसके बाद 1916 ईस्वी के लखनऊ अधिवेशन में पुनः दोनों दलों का आपस में विलय हुआ। 1907 का सूरत अधिवेशन के अध्यक्ष दोस्तों आपके रास बिहारी बोस थे। मौलिक कर्तव्य किस समिति की सिफारिश पर भारतीय संविधान में जोड़ा गया था? उत्तर हो जाएगा स्वर्ण सिंह समिति, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। देखिए वर्तमान में 11 मौलिक कर्तव्य हैं। शुरू में 10 मौलिक कर्तव्य बनाए गए थे। ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य छियासीवें संविधान संशोधन 2002 द्वारा जोड़ा गया, जिसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा देने का प्रावधान जो है किया गया है। आगे है ग्लोबल इन्वायरमेंट आउटलुक कौन जारी करता है? तो ये जारी करता है यूनेप करता है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे डी जो है सही उत्तर हो जाएगा, याद रखेंगे। देखिए यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम इसका फुल फॉर्म है। स्थापना जो है 5 जून 1972, मुख्यालय जो है नैरोबी केन्या है। वर्तमान जो अध्यक्ष 2021 का आपका इनगर एंडरसन है। आगे प्रश्न है कि परावर्तन के नियम के अनुसार आपतन कोण परावर्तन कोण से क्या होता है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बराबर होता है, याद रखेंगे। ध्वनि तरंग जो है कौन सी तरंग है दोस्तों? तो ये हमारा हो जाएगा अनुदैर्ध्य तरंग हो जाएगा। प्रकाश तरंग अयांत्रिक या विद्युत चुंबकीय तरंग है। निम्न में से कौन सी पुस्तक हर्षवर्धन द्वारा जो है नहीं लिखा गया है? उत्तर हो जाएगा हर्षचरित, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखिए हर्षचरित की जो रचना है दोस्तों हर्ष का दरबारी कवि बाणभट्ट ने किया था। रत्नावली प्रियदर्शिका नागानंदन की रचना जो है हर्षवर्धन ने किया था। प्रथम चेरी ब्लासम की जो महोत्सव जो है कहाँ पे हुआ था? उत्तर याद रखेंगे शिलोंग में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए यहाँ हर साल नवंबर महीने में पहाड़ियों में चेरी ब्लासम सफ़ेद और बैंगनी रंग वाले सुंदर फूल खिलते हैं, जिसकी सुंदरता लोगों को अपने पास खींचती यानी खींच लाती है। यह महोत्सव वार्ड झील के पास आयोजित जो है होता है। इस तरह का फेस्टिवल जापान में भी मनाया, यानी जापान में भी हर साल अप्रैल स्कूल फेस्टिवल के नाम से मनाया जाता है। आगे है बिहार के इन जिलों को उत्तर से दक्षिण में व्यवस्थित करके आपको बताना है, तो हम इसको देख लेते हैं। उत्तर हमारा यहाँ पे डी हो जाएगा, यानी सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, पटना, जहानाबाद, गया हो जाएगा। वर्तमान में यानी बिहार में वर्तमान अड़तीस जिला है। बिहार का अड़तीसवां जो जिला बना है ये अरवल बना है, 2001 में बना है।
आगे क्या है कि इनमें से कौन सी विधि परोक्ष पादप संरक्षण की विधि नहीं है? उत्तर हो जाएगा स्थानांतरित स्थानांतरित कृषि हो जाएगा। हम्बोल्ट जलधारा दक्षिण अमेरिका के किस तट पर अवस्थित है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पश्चिम में। देखिए हम्बोल्ट जलधारा प्रशांत महासागर में बहने वाली एक ठंडी जलधारा जल की महासागरीय धारा है जो दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट के सहारे दक्षिण से उत्तर दिशा में प्रभावित होती है। इसे पेरू धारा भी कहते हैं। इसका तापमान तथा लवणता दोनों कम है। तट से सागर की ओर जाने के कारण जो है तापमान बढ़ जाता है। संविधान में संविधान में सशस्त्र विद्रोह किस संविधान संशोधन के अंतर्गत जो है जोड़ा गया है? उत्तर हो जाएगा चौवालीसवां, जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में किया गया था। आगे है कि इटाम इटामकी नेशनल पार्क जो है कहाँ पर अवस्थित है? तो ये आपका नागालैंड में स्थित है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। देखिए सिक्किम की बात करते हैं तो पंगोलख वन्यजीव अभ्यारण्य, कंचनजंगा वन्यजीव अभ्यारण्य, मणिपुर में आपका केबुल लामजाओ एकमात्र तैरता उद्यान, सिरुई राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद खुंग जिंगबा जिंग वाइल्ड सेंचुरी हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं नामदफा राष्ट्रीय उद्यान, मेलिंग राष्ट्रीय उद्यान, केन वन्यजीव अभ्यारण्य हो जाएगा। द हिंदू तथा स्वदेश मित्रम पत्रिका जो है किसने शुरू किया था? उत्तर हो जाएगा जी सुब्रमण्यम अय्यर जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। राजा राम मोहन राय संवाद कौमुदी मिरातुल अखबार, लोकमान्य तिलक जो है केसरी मराठी भाषा मराठा अंग्रेजी गीता रहस्य हो जाएगा। लेंस की शक्ति का संबंध जो है आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, लेंस की शक्ति इस पर आपका लिखा गया डायप्टर होता है। वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त प्रक्रिया पूछ रहा है तो उत्तर हो जाएगा हाइड्रोजनीकरण हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जब राज्यसभा के उपसभापति को उसके पद से हटाने का संकल्प विचाराधीन हो तब उसका पीठासीन होने के संबंध में निम्न में से कौन अनुच्छेद होगा? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी बानवे हो जाएगा। देखिए अनुच्छेद इक्यानवे जो है सभापति के पद के कर्तव्य पालन करने की शक्ति, अनुच्छेद तिरानवे जो है लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के उप, उपाध्यक्ष के बारे में उपबंध है। सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त पशुपति सील पर किस जानवर का अंकलन नहीं है? उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी गाय का नहीं है। देखिए पशुपति सील मुहर सिंधु घाटी सभ्यता के मोहनजोदड़ो पुरातात्विक स्थल से मिली पशुपति की एक मुहर है। इस पर एक तिपाही तिपाई पर एक व्यक्ति विराजमान है जिसके तीन सिर हैं। इसका एक पैर मुड़ा है और एक नीचे की ओर लटका है। इसके दोनों ओर जो है पशु हैं। पंचायतों की वित्तीय स्थिति की सिफारिश राज्य वित्त आयोग द्वारा जो है किसे की जाती है? उत्तर हो जाएगा राज्यपाल, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा।
ध्वनि की प्रबलता जो है निर्भर करता है दोस्तों, तो यह आपका आयाम पर निर्भर करता है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा। ध्वनि का वह गुण जिसके कारण कोई ध्वनि मंद या तेज सुनाई देती है उसे हम ध्वनि प्रबलता कहते हैं। प्रबलता आयाम के बढ़ने के साथ बढ़ता है। ध्वनि की प्रबलता स्तर को व्यक्त करने के लिए डेसिबल मात्रा का प्रयोग होता है। सामान्यतः ध्वनि की प्रबलता ध्वनि की तीव्रता के साथ बढ़ता है। ध्वनि की तीव्रता ध्वनि की ऊर्जा पर निर्भर करता है। ध्वनि की तीव्रता जो है वह स्तर बेल या डेसिमल में मापा जाता है। एक बेल बराबर दस डेसिबल होता है। साबुन में उपस्थित सीमेल, साबुन में उपस्थित मिसेल का अणु किस दिशा में होता है? उत्तर हो जाएगा इनमें से कोई भी नहीं। देखिए साबुन का रासायनिक नाम जो है सोडियम स्टीयरेट है। स्टीयरेट आयन के दो भाग होते हैं, इनमें से एक लंब हाइड्रोकार्बन की श्रृंखला है, इसे पुच्छ कहते हैं। यह जलविरागी होता है, इसे अध्रुवीय सिरा भी कहते हैं। इसका दूसरा सिरा जो है कुध्रुवीय सिरा कहलाता है, इसे शीर्ष भी कहते हैं, जो जलरागी होता है। बात करेंगे हम क्रांतिक मिसेल सांद्रता पर, जो कि स्टेरेट आयन गोलीय के रूप में व्यवस्थित हो जाते हैं, इसे हम मिसेल कहते हैं। एक मिसेल बनने में करीबन दस से अधिक, सॉरी, सौ से अधिक जो है अणु भाग लेते हैं। निम्न में से कौन जो है सुमेलित नहीं है? उत्तर हो जाएगा संचालन समिति, के एम मुंशी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए संचालन समिति के अध्यक्ष जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, कार्य संचालन समिति जो है अध्यक्ष आपके के एम मुंशी हो जाएंगे। संग्रहित का अर्थ होता है, उत्तर हो जाएगा कोषाध्यक्ष, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। सबसे पुराना युग कौन सा है दोस्तों? तो यह हमारा हो जाएगा आर्कियन युग। क्या हो जाएगा? आर्कियन युग। रिक्त स्थान की पूर्ति करके बताना है, तो इसमें कौन सा भरा जाएगा? तो C O two plus H two O भरा जाएगा इसमें। किसी संगठन के सदस्यों को किस आधार पर एकत्रित होने के अधिकार से वंचित जो है किया जा सकता है? उत्तर हो जाएगा राष्ट्र की एकता एवं संप्रभुता के खिलाफ। ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किस के प्रति जो है जवाबदेह है? उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए लोकसभा। मंत्रिपरिषद का जो वर्णन है दोस्तों अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर में है। बीटिंग रिट्रीट उत्सव का यानी उत्सव जो है कब मनाया जाता है? तो ये मनाते हैं उनतीस जनवरी, ऑप्शन नंबर डी। सत्रह सौ सड़सठ में बंगाल का सर्वेयर जनरल जो है किसे बनाया गया था? तो ये मेजर रेनेल को बनाया गया था, ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी के अफसरों ने 1750 ईस्वी में बम्बई, कलकत्ता और मद्रास के आसपास प्रशासन, राजस्व निर्धारण और व्यापार की दृष्टि से जहां तहां सर्वेक्षण प्रारंभ किया था। सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में मेजर रेनेल बंगाल के प्रथम महासर्वेक्षण नियुक्त हुए। भारत के सबसे या फिर भारत के पहले surveyor general of survey colonel William विलियम लैम्बटन को 1802 ईस्वी में टाइगोनोमेट्रिकल सर्वे ऑफ इंडिया की स्थापना का श्रेय जो है जाता है। दोस्तों आप सभी लोग का यहीं पर सेट समाप्त होता है। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर आप टारगेट बैच में ज्वाइन होना चाहते हैं तो ये आपका व्हाट्सअप नंबर आप लिख लीजिए eight seven five six five four six five double three. आप इस पर व्हाट्सअप कीजिए बिहार दरोगा। टेलीग्राम में कैसे जुड़ना है आप सभी लोग को पूरा प्रोसेस बताया जाएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।